नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live. Sharad Yadav Bihar सरकार पर हमलावर हुए हैं। लगातार विपक्षी पार्टियों का हमला बढ़ता जा रहा है। मौसम चुनाव का है, चुनावी मौसम में विपक्षी पार्टियां लगातार हमलावर है, हमलावर है। माफ कीजिएगा, सरकार पर भी, नीतीश कुमार पर भी, जेडीयू पर भी, बीजेपी पर भी, तो कुल मिलाकर सरकार और एनडीए पर विपक्षी पार्टी का हमला जारी है। लोकतांत्रिक जनता दल के अध्यक्ष हैं sharad yadav. कभी नीतीश कुमार आज जिस पार्टी के अध्यक्ष हैं जेडीयू के, उसके अध्यक्ष हुआ करते थे sharad yadav. वहां से अलग हुए, जेडीयू से अलग हुए तो उन्होंने अपनी पार्टी बनाई, लोकतांत्रिक जनता दल बनाया और उसके अध्यक्ष हैं। और लोकतांत्रिक जनता दल का जनता दल के अध्यक्ष होने के बाद वो लगातार नीतीश कुमार पर हमलावर रहे हैं, बीजेपी पर भी हमलावर रहे हैं। और कहा यह भी जाता है कि नीतीश कुमार ने जब बीजेपी के साथ जाने का फैसला किया था, महागठबंधन से अलग हुए थे, तो इसके पक्ष में sharad yadav नहीं थे और इसी से इन दोनों के बीच दूरियां बढ़ी और अंततः sharad yadav को अलग होना पड़ा या अलग थलग कर दिया गया कह सकते हैं। तो sharad yadav ने हमला बोला है नीतीश कुमार पर, Bihar की सरकार पर। उन्होंने Bihar में GST घोटाले का आरोप लगाया है। GST घोटाला Bihar का क्या है, इसकी इसकी जानकारी हम आपको आगे विस्तार से देंगे। अगर वाकई से जुड़ी हुई कोई खबर हमारे पास आती है तो हम आपको विस्तार से यह समझाने की कोशिश करेंगे कि दरअसल यह मामला क्या है। लेकिन फिलहाल sharad yadav ने, ने जो आरोप लगाए हैं उनके हवाले से हम आपको यह खबर बता रहे हैं। उन्होंने ट्वीट किया है और लिखा है कि Bihar में GST घोटाला हुआ है, करोड़ों का फर्जीवाड़ा हुआ है। हम आपको लगातार अपनी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं उन्होंने क्या ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि Bihar में एक और घोटाला GST का सामने आया है जिसमें करोड़ों का फर्जीवाड़ा हुआ है। वैसे ही राज्य सरकार के पास कोष में पैसा अर्जित करने के बहुत कम साधन हैं और उसके बाद भी राज्य में ऐसे घोटाले हो रहे हैं। इसका मतलब सरकार सो रही है अथवा इसके पीछे सरकार में बैठे लोगों का संरक्षण है। तो बड़ी खबर, Bihar सरकार पर घोटाले घोटाले का आरोप हुआ है नहीं हुआ है, GST घोटाला अगर हुआ है तो कैसे है, sharad yadav के आरोपों के क्या आधार हैं, इससे जुड़ी खबर जो है विस्तार से हम आपको दिखाएंगे अगर हमारे पास कोई जानकारी Bihar के GST घोटाले, कथित GST घोटाले से जुड़ी हुई सामने आती है तो। लेकिन फिलहाल sharad yadav का हमला, अब तक की सबसे बड़ी खबर, sharad yadav ने निशाना साधा नीतीश कुमार पर, Bihar में GST घोटाले का आरोप लगाया है, सरकार पर निशाना साधा है और करोड़ों की हेराफेरी का आरोप लगाया है। और यह भी कहा है, लिखा है कि एक तो Bihar में आय अर्जित करने के सरकार के पास कम संसाधन है, कम साधन है, बावजूद इसके इस तरह के घोटाले हो रहे हैं। तो बड़ा निशाना, बड़ा हमला sharad yadav का और बड़ा बड़ा बयान sharad yadav का Bihar में GST घोटाले को लेकर, घोटाला हुआ है नहीं हुआ है, क्या है मामला, हम, ये हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल हम आपको sharad yadav के हवाले से उन्होंने जो लिखा है, जो ट्वीट किया है वो बता रहे थे, दिखा रहे थे और समझाने की कोशिश कर रहे थे कि किस तरह से हमला बोला। आप जानते हैं sharad yadav महागठबंधन का हिस्सा है और लालू यादव से उनकी नज़दीकियां हैं, तेजस्वी यादव से उनकी नज़दीकियां हैं। एक तरह से कहें कि कभी जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे sharad yadav, आज जेडीयू के कट्टर राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं, नीतीश कुमार के कट्टर राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं और महागठबंधन खेमे में शामिल हैं। महागठबंधन में, महागठबंधन माफ कीजिएगा, महागठबंधन के प्रमुख नेताओं में से एक हैं। तो उन्होंने हमला बोला है। अगर आपको हमारी ये खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।